Good evening friend, welcome to my channel. आपने बहुत बार यूट्यूब पे UPSC Exam के पैटर्न के बारे में देखा होगा या फिर और अन्य जगह से या किसी दोस्तों से भी बात की होगी, लेकिन बहुत बार ये देखा गया है कि बहुत से स्टूडेंट जो UPSC की तैयारी करने के लिए आते हैं, इवन वो स्टूडेंट जो एक डेढ़ साल से UPSC की तैयारी कर रहे हैं, उन स्टूडेंट्स को भी पूरी तरह से ये नहीं पता होता कि UPSC जो है वो एग्ज़ाम किस तरह से कंडक्ट करवाती है, यानी किस तरह से प्री का, मेंस का, मेंस में कितने पेपर होते हैं, कि कब इंटरव्यू होता है और किस तरह से कितने नंबर का इंटरव्यू रहता है। तो आज की इस वीडियो में हम एकदम अच्छे से देखेंगे कि UPSC जो एग्ज़ाम आपका ले रही है, यानी जिससे आप आईएएस आईपीएस बनने का ख्वाब देख रहे हो और तैयारी भी आप स्टार्ट कर चुके हो, लेकिन आपको अभी तक ये नहीं पता कि एग्ज़ाम किस तरह से होगा। तो आज की इस वीडियो में हम देखते हैं कि UPSC जो अपना एग्ज़ाम लेती है तो वो किस तरह से एग्ज़ाम लेती है। तो UPSC का जो एग्ज़ाम है वो थ्री स्टेजेस में होता है। पहले प्री का है, उसके बाद मेंस का और उसके बाद आपका इंटरव्यू। पहले हम प्रीलिम्स के पेपर के बारे में बात कर लेते हैं। प्रीलिम्स में दो पेपर होते हैं, एक जीएस का और दूसरा आपका सी सेट का। जीएस का पेपर ये भी 200 नंबर का है और सी सेट का ये भी 200 नंबर का है, लेकिन जीएस के पेपर में 100 क्वेश्चन आएंगे दो दो नंबर के, यानी 100 क्वेश्चन दो दो नंबर के हैं, तो ये हो गया 200 नंबर का। लेकिन सी सेट के पेपर में 80 क्वेश्चन आते हैं, ये भी ढाई ढाई नंबर के, तो ये भी 200 नंबर का हो गया। एक एक ही दिन में आपके दोनों एग्जाम होंगे। सुबह में जैसे सी सेट का पेपर है तो सॉरी सुबह में अगर जीएस का पेपर है, शाम में आपका सी सेट का होगा। सुबह में आपका पहले जीएस का पेपर होता है, लेकिन चेक पेपर जो होते हैं तो उसमें सबसे पहले चेक होगा सी सेट का पेपर। इसमें अगर आपके 200 में से 33% यानी 200 में से 66 नंबर आ जाते हैं तो ये वाला पेपर आपका क्लियर है। उसके बाद आपका जीएस का पेपर चेक होगा, इसमें आपका लगभग 50% के आसपास आ जाते हैं, तो अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो भी आपका क्लियर हो जाएगा। क्योंकि जनरल की हम कट ऑफ की बात करें तो पिछली बार गई थी 92, उससे पहले 98, यानी आपकी 100 के आसपास जनरल कैटेगरी की कट ऑफ रहती है, बाकी सबकी इससे नीचे नीचे रहती है। अब इन दोनों पेपर को क्लियर करने के बाद आप मेंस में एंट्री करेंगे। मेंस में आपके कुल 9 पेपर होते हैं, जिसमें एक पेपर आपका एसे का रहेगा, 4 पेपर आपके जीएस के रहेंगे, 2 पेपर आपके लैंग्वेज के रहते हैं और 2 पेपर ऑप्शनल के। ऑप्शनल का सब्जेक्ट एक ही होता है, लेकिन एक ही सब्जेक्ट के आपके 2 पेपर होंगे। अब पहले है एसे का पेपर, तो ये है 250 का, 250 नंबर का। उसके बाद जीएस के 4 पेपर होंगे, यानी 250 नंबर का एक पेपर है तो चारों पेपर हो गए 1000 के। उसके बाद आपके लैंग्वेज के पेपर रहते हैं, जैसे हिंदी या इंग्लिश। इंग्लिश आपके लिए कंपलसरी पेपर है, लेकिन हिंदी की जगह आप कोई दूसरी लैंग्वेज भी चूज़ कर सकते हैं। जैसे साउथ इंडियंस लोग जो होते हैं वो हिंदी बहुत कम जानते हैं, तो वो अपनी कन्नड़, तेलुगु, तमिल कोई भी भाषा आप ले सकते हो। एक पेपर 300 नंबर का है, दोनों 600 नंबर के, लेकिन ये दोनों पेपर आपको 25% और 25%, अगर 25% एक पेपर में आ जाते हैं तो दोनों क्लियर हैं, यानी दोनों क्वालिफाइंग पेपर होते हैं और इन दोनों के मार्क्स आपके नहीं जुड़ेंगे, लैंग्वेज के जो पेपर हैं इनके। उसके बाद आपका पेपर होता है ऑप्शनल का। ऑप्शनल में भी आपके पेपर दो होंगे, लेकिन सब्जेक्ट एक ही रहेगा। कोई भी सब्जेक्ट आप जैसे लेते हैं, जैसे मान लीजिए आपने हिस्ट्री लिया तो हिस्ट्री के ही आपके दो पेपर होंगे। अगर आपने पॉलिटिकल साइंस लिया तो उसी के आपके दो पेपर होंगे। सब्जेक्ट एक रहेगा और एक ही सब्जेक्ट के दो पेपर रहेंगे। टोटल नौ पेपर हैं और कुल 1750 नंबर का आपका मेंस होगा, ढाई सौ, एक हज़ार और पाँच सौ। तो 1750 नंबर का आपका मेंस का पेपर रहेगा। अब दिक्कत आती है बच्चों को कुछ जीएस के जो चार पेपर हो रहे हैं उनमें कौन कौन से सब्जेक्ट से, पहले पेपर में कौन से सब्जेक्ट से आएगा, दूसरे में कौन से, बच्चों को ये नहीं पता होता। तो चलिए इसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। जीएस का जो पहला पेपर है उसमें पूछा जाता है history, geography, art and culture और इंडियन सोसाइटी से। दूसरे पेपर में आपसे पूछा जाएगा पॉलिटिकल साइंस, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन और इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित ये पेपर रहेगा। उसके बाद जीएस थ्री का जो पेपर होगा जिसमें Indian economy, economics, disaster management, environment, इन सबसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और चौथा आपका पेपर रहता है एथिक्स एंड इंटीग्रिटी का। तो इस तरह से आपके चार पेपर रहेंगे जीएस के। उसके बाद आपका होगा 275 नंबर का इंटरव्यू। अगर आप इन, इन स्टेज को क्लियर कर जाते हैं तो आप UPSC क्लियर कर जाते हैं। तो अब मेरे को लगता है कि आपको अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं। और अगर आपने स्टार्ट कर दिया है तो अंत में मैं यही कहूँगी कि बीच रास्ते से लौटने का कोई फ़ायदा नहीं, लौटने पर भी उतनी ही दूरी तय करनी पड़ेगी जितनी दूरी तय करके लक्ष्य तक आप पहुँच सकते हैं। तो अगर आपने तैयारी शुरू कर दी है तो आप उसे अच्छे से कीजिए और फर्स्ट या सेकंड अटेम्प्ट में ही निकालने की ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए, क्योंकि जितना लंबा आप टाइम खींचेंगे उतना ही उन्हीं चीज़ों को बार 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 फिर से पढ़ना पड़ेगा। तो कोशिश कीजिए कि चीज़ों को अच्छे से एक दो चार बार में ही, यानी मतलब दो चार बार रिवाइज करके चीज़ों को अच्छे से कवर कर लिया जाए और फर्स्ट या सेकंड अटेम्प्ट में आप UPSC क्लियर कर जाओ। तो इसी तरह की न्यू जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।